फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन में से ना call forward kaise kar सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, call forward करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन के जो कॉलिंग का ऐप होता है ना, इसे आपको ओपन करना है। इस कॉलिंग के ऐप में आपको राइट साइड की टॉप पर ये थ्री डॉट का ऑप्शन आपको टैप करना है, थ्री डॉट, ठीक है। तो आपका ये छोटा सा पेज में ओपन होगा, इसमें आपको सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपका ये वाला पेज आएगा, इस पेज में आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सप्लीमेंट्री सर्विस, सप्लीमेंट्री सर्विस का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। तो आपका जो है ना पेज यहाँ पे रिफ्रेश होगा, ठीक है। जब तक आपका पेज जो है ना रिफ्रेश होगा ना, तो आपको इस बीच में कोई मोबाइल फोन का कोई सा भी बटन आपको दबाना नहीं है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है, ये थोड़ी देर में पेज जो है रिफ्रेश हो जाता है इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको इस पेज में ना ये call forwarding का ऑप्शन मिलता है, call forwarding पे टैप करना है। यहाँ पर आपका ये पेज आता है, इसमें देखिए वॉइस कॉल और वीडियो कॉल दे रखा है। तो आपको call forward किसमें लगानी है ये आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं वॉइस कॉल पे टैप कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपका पेज जो है, जब जब आपका इस तरीके से पेज रिफ्रेश होगा ना, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है। आपको मोबाइल फोन का कोई सा भी बटन यहाँ पे दबाना नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए हमारा पेज जो है यहाँ पे रिफ्रेश होने लग रहा है।
तो देखिए दोस्तों, हमारा पेज जो है रिफ्रेश हो चुका है और देखिए इस ऑप्शन को टैप करना है सबसे ऊपर वाला ऑलवेज फॉरवर्ड, ऑलवेज फॉरवर्ड पे टैप करना है तो आपका इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको ना एक नंबर एंटर करना है। आप ये कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट का जो, अ, आई, आइकन है ना, इस पर टैप करेंगे तो आप कॉन्टैक्ट लिस्ट में से भी कोई सा भी एक नंबर यहाँ पे, अ, एंटर कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आपको ना अपने मोबाइल नंबर को छोड़ के आपको कोई दूसरा नंबर यहाँ पे एंटर करना है, चाहे आपके पास कोई दूसरा नंबर है या आपका फ्रेंड का है या फैमिली मेंबर का है, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर को छोड़ के कोई दूसरा नंबर यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है। अ, एंटर कर देंगे तो इसके बाद आपको ये जो है ना इनेबल का ऑप्शन है, इनेबल पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका यहाँ पर जो है पेज जो है फिर से रिफ्रेश होने लग जाएगा। तो यहाँ पर आपको कोई भी बटन दबाना नहीं है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, हमारा पेज जो रिफ्रेश हो चुका है और देखिए ऑलवेज फॉरवर्ड में एक नंबर यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है ना। तो देखिए अब यहाँ पर ये call forward आपका जो है ना हो चुका है। अब देखिए सेटिंग कैसे काम करेगी। देखिए कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन अगर मेरे मोबाइल नंबर पे कॉल करेगा ना, तो वो कॉल मेरे नंबर पे नहीं आएगा, वो कॉल सीधा जो है इस नंबर पे फॉरवर्ड हो जाएगा, इस नंबर पे कॉल चला जाएगा, ठीक है। कोई भी अगर पर्सन मेरे नंबर पे अगर कॉल करेगा तो, ठीक है। तो ये सेटिंग ऐसे काम करती है आपकी call forwarding सेटिंग, ठीक है। तो दोस्तों इस सेटिंग का यूज आप करके देखिएगा, ठीक है ना।